तो आज के इस वीडियो में हम पार्ट थर्ड पढ़ेंगे और इसमें हम जानेंगे कि हम लोग जो भी यूरोप में राष्ट्रवाद पढ़े हैं, तो यूरोप में जो राष्ट्रवाद उत्पन्न हुआ है तो आखिर कौन-कौन से लोग गरीबों को, श्रमिकों को दबा रहे थे, जो मजदूर लोग दबा रहे थे, और उस दबाने के वजह से सारे लोग एकजुट हो करके और फिर से राष्ट्रवाद लोग उत्पन्न हुआ वहाँ पे, और ये लोग उन लोगों के खिलाफ लड़े। तो देखिए याद रखिएगा, कुलीन वर्ग बहुत घटिया वर्ग, ठीक। पादरी लोग कहने के लिए जैसे हम लोग में या हिंदू में होता है पंडित जी लोग, मुसलमान में होता है जैसे मौलाना लोग वगैरह, उसी तरह लोग में आप लोग देखिएगा सिख वगैरह में ये लोग पादरी लोग आते हैं, क्रिश्चियन लोगों में, ठीक है। जो लोग मतलब आप लोग देखे हैं बहुत सारे मूवी में जो फादर लोग होते हैं, जो वाइट वाइट जैसे मतलब विधवा जैसा कपड़ा पहन के और वो लोग लोगों को समझाते हैं, फादर लोग, ठीक है, उन्हीं को पादरी लोग कहा जाता है, वो एक वर्ग है, ठीक है। ये याद रखिएगा, कुलीन वर्ग जो रुपया पैसा से काफ़ी अमीर लोग हैं, वो सामंत लोग भी कहते हैं उन लोगों को। उसके बाद से यहाँ पे आपका पादरी लोग ये, और निरंकुश राजतंत्र यानी राजा महाराजाओं का जमाना, ये तीनों मिल करके और गरीबों को ही दबाया जा रहा था, सारे ही तीनों मिलकर गरीब को दबा रहा था। कुल राजा कभी भी कुलीन वर्ग को नहीं बोल-, बोलता था। आखिर वो क्यों नहीं बोलता था? तो वजह एक ही होता कि वो पैसा से मजबूत है और राजा की मदद करते थे। और यहाँ पादरी लोगों को क्यों नहीं दबाया जाता था? क्योंकि उस समाज का, पूरे यूरोप के सबसे रेस्पेक्टेबल इज्जतदार लोग होते हैं, ठीक है, और वो धर्म के प्रचारक होते हैं, अपने धर्म का प्रचार करते हैं और धर्म के प्रति समर्पित रहते हैं, इसलिए उनको भी कोई राजा कभी नहीं बोलते थे। और ये तीनों मिल करके और दबाते थे मजदूर लोगों को। और जो भी मजदूर से टैक्स आता था तो वो चर्च में भी टैक्स जाता था। तो आप लोग तो जानते ही हैं कि नेपोलियन सबसे पहले आया तो सबसे पहले चर्च की संपत्ति को जब्त कर लिया टोटल, कि नहीं चर्च में ऐसा कोई संपत्ति नहीं रहेगा, उन लोगों का काम है पूजा वगैरह जो भी कराना काम है वो लोग करें, उन लोगों को ज़्यादा संपत्ति और सुख सुविधा की ज़रूरत नहीं है। तो ये जान गए कि कुलीन वर्ग क्या होता है, पादरी लोग कौन है, निरंकुश राजतंत्र तो जानते ही हैं, मैंने समझिए कि घटिया राजा, ठीक है, जो कि गरीबों को ज़्यादा शोषण करे, ठीक है। तो यहाँ हम लोग जानेंगे कुलीन वर्ग, थोड़ा सा जान लीजिए। यूरोपीय महाद्वीप का शक्तिशाली वर्ग, अभी हम बताएं कि यूरोपीय महाद्वीप में जो सबसे शक्तिशाली वर्ग, जनसंख्या में ये लोग कम थे लेकिन पैसा से मजबूत थे। वैसे हम लोग देखें तो हमारा भी देश जो गुलाम हुआ था तो अंग्रेज ज़्यादा नहीं थे, हिंदुस्तानियों से तो कम ही थे, लेकिन पैसा से और ताकत से वो लोग मजबूर थे। हम लोग के पास हथियार मतलब हथियार वगैरह उतना अवेलेबल नहीं था। अब लाठी डंडा लेकर के तो हम लोग दौड़ के मारने तो जाएंगे नहीं, वैसे ट्राई तो हम लोग वैसे भी किए हैं, ठीक है। और वो लोग क्या करता, हथियार से पूरा लदा हुआ था और उठा करके और अपना मतलब फायरिंग वगैरह करके और मार देता था। तो वो लोग पैसा से भी मजबूत था, ठीक है, हम लोग को दबा सकता था, प्रताड़ित कर रहा, कर सकता था। यहाँ देखिए, यूरोपीय महाद्वीप का सबसे शक्तिशाली वर्ग हम लोग Kulin Warg कहते हैं, और इन्हीं लोगों के वजह से ना राष्ट्रवाद भी उत्पन्न हुआ, ठीक है। ये लोग ज़्यादा प्रताड़ित करेगा, धीरे धीरे एकजुट होना शुरू हो जाएगा। और ये जब प्रताड़ित किया तो यहाँ देखिए सामाजिक राजनीतिक रूप से मजबूत, यहाँ देखिएगा ये सामाजिक रूप से भी और राजनीतिक दिमाग से भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत लोग थे, ठीक है। और हुआ क्या, गरीब मजदूर वर्गों का को दोहन करने वाला, और तो बताए ही थे कि सबसे ज़्यादा ये गरीब का दोहन करते थे, शोषण करते थे, ठीक है। तो यहाँ लिख दिए हैं इनके बारे में, काफ़ी अच्छा अच्छा कॉमिक पॉइंट है, ठीक है। अब देखिए हुआ क्या, औद्योगिक क्रांति, मध्यम वर्ग का उदय, राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद का विकास और रोमानीवाद। ये थोड़ा सा यहाँ समझें, औद्योगिक क्रांति पहले होता क्या है। देखिए हम लोग समझे तो इंग्लैंड में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई थी, और ये औद्योगिक क्रांति होता क्या था, मशीनरी युग समझ लीजिए। जैसे औद्योगिक क्रांति के बाद से जो भी मजदूर लोग काम करते थे वो काम अब मशीन करने लगा। तो जब मान लीजिए कि मशीन करेगा तो बहुत सारे मजदूरों की मजदूरी चली जाएगी, ठीक है। तो वहाँ पे उसी को लेकर के औद्योगिक क्रांति हुई थी। अब एक बात बताइए, आप कुछ देर के लिए सोचिए कि एक मतलब एक नदी या फिर पोखरा वगैरह तालाब को मतलब खुदाई के लिए, ठीक है, पचास मजदूर दस दिन में खुदाई इतना करते हैं। आज क्या हो रहा है, एक जेसीबी जो मशीन है या कोई भी खुदाई करने वाली एक दो दिन में खुदाई करके और वहाँ से चली जा रही है, यानी एक वर्कर काम कर रहा है। यहाँ पे उनतालीस यानी उनतालीस मजदूरों का जो रोजी रोटी होता है वो तो खत्म हो गया ना, इसीलिए औद्योगिक क्रांति हुई थी। उसके बाद से जब औद्योगिक क्रांति हुई तो जो एक जो वहाँ पे लोग मजदूरी करते हैं उन लोगों का सब कुछ मतलब समझिए तो उन लोगों की पूरी की रोजी रोटी बर्बाद हो गई। और यहाँ पे मध्यम वर्गीय का उदय हुआ। जो लोग थोड़ा सा दिमाग से तेज थे उन लोगों ने क्या किया कि औद्योगिक क्रांति से कुछ रुपए पैसे वाले बन गए, और थोड़ा सा जब पूंजीवादी बन गए तो उन लोगों के पास थोड़ा सा दिमाग आया और उन्होंने उस पैसे का उपयोग करके अपने लड़के को पढ़ाया, और वो लड़का कोई डॉक्टर बना, कोई इंजीनियर बना, कोई वकील बना, अच्छे अच्छे पोस्ट पर गए वो लोग, ठीक है। और जब वो अच्छे पोस्ट पर गए तो देखिएगा पढ़े लिखे लोगों को कोई दबा नहीं सकता, पढ़ने लिखने से तो फ़ायदा यही है, ठीक है। जब उनको आप दबाने की कोशिश कीजिएगा, नीचा दिखाने की कोशिश कीजिएगा तो करेगा क्या, वो आपको भी दबा सकता है, क्योंकि वो पढ़ा लिखा है, अब वो बर्दाश्त करेगा नहीं। और यहाँ पे अब देख सकते हैं Kulin Warg के जो भी लोग थे हमेशा उन लोगों को दबाने का आदत है, ठीक है। तो यहाँ अब ये लोग मध्यम वर्ग के लोग अब दबने वाले नहीं थे। तो याद रखिएगा औद्योगिक क्रांति के बाद जो पैसा कुछ लोगों के पास हुआ, कुछ लोग पूंजीपति बने, तो उन लोगों ने अपने लड़के को पढ़ा करके अच्छे अच्छे मतलब पद पर उन लोगों को स्थापित किया, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि अच्छे पद पर मतलब उन लोगों को जाने दिया, अच्छा अच्छा नौकरी मिला, ठीक है।
नौकरी मिलने के बाद अब अब वो क्या किए, थोड़ा सा दिमाग वाले हो गए और सारे मजदूर को और जितने भी गरीब लोग हैं उन लोगों को समझाने लगे, मोटिवेट करने कि देखो ये राजा है, ठीक है, और ये Kulin Warg है, ये हम लोगों को क्या कर रहे हैं कि प्रताड़ित कर रहे हैं, हम लोगों का शोषण कर रहे हैं, हम लोगों को एकजुट होकर के और इनके खिलाफ लड़ाई करना चाहिए, ठीक है। और हम लोग जब एकजुट होंगे तभी इन लोगों का बल कमज़ोर होगा। हम लोग इधर उधर हैं तो ये लोग मज़ा ले ले रहा है, आ रहा है, हम लोग को मार रहा है, पीट रहा है, हम लोगों का शोषण करके चला जा रहा है। तो वहाँ मध्यम वर्ग का मतलब वहाँ से मध्यम वर्ग उत्पन्न हुए, ठीक है, और वही मध्यम वर्ग को हम लोग उदारवादी भी कहते हैं, उदारवादी लोग। जैसे उदारवादी का मतलब कि उन लोग कभी चाहते नहीं, तो वो लोग चाहते थे मध्यम वर्ग सब कोई आज़ाद रहे, कोई किसी के मतलब बंधक नहीं रहे, कोई किसी के गुलाम नहीं रहे, यहाँ पे गणतंत्र राज्य स्थापित कर दिया जाए, स्वतंत्र राज्य स्थापित कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे राष्ट्रवाद का विकास भी होने लगा और इन्हीं लोगों की वजह से बताया कि राष्ट्रवाद की भावना भी उत्पन्न की, सारे पढ़े लिखे लोग समझाने लगे। उसके बाद से यहाँ हुआ क्या, उदारवादी राष्ट्रवाद, नए मध्यम वर्ग का जन्म यानी कि उदारवादी राष्ट्रवाद हुआ, तो नए मध्यम वर्ग वहीं से उत्पन्न हुए। कब? जब औद्योगिक क्रांति हुई थी तब, ठीक है। ये लोग चाहते थे राष्ट्रीय एकता का विचार, इन लोगों का सोच क्या था कि सारे राष्ट्र के लोग एक जगह रहें, ठीक है, और एक जगह रह करके अपने राष्ट्र के बारे में सोचे, ठीक है, कोई किसी का शोषण नहीं करे। इन लोगों का सोच काफ़ी अच्छा था क्योंकि ये भी तो गरीब फैमिली से ही आए थे, ठीक है, थोड़ा सा पैसे रुपए वाले हो गए और इनके मम्मी पापा इन लोगों को पढ़ा दिए। और जो लोग श्रमिक वर्ग हैं, जो काम करने वाले मजदूर हैं, उन लोग शायद उतना दिमाग नहीं लगा पाए औद्योगिक क्रांति में और लोग वहीं के वहीं रह गए। तो इन लोगों का कर्तव्य बनता है कि सबको ऊपर लेकर के चलें, ठीक है। राजा महाराजा और Kulin Warg तो चाहते हैं तो ये लोग दबे रहें, ठीक है। अब देखिए उदारवाद का मतलब समझ लिए, लैटिन शब्द लीवर से बना है, ठीक है, लिबरलिज्म होता है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है आज़ाद, ठीक है। उदारवाद का मतलब होता है आज़ाद, यानी कि व्यक्तियों की आज़ादी। ये लोग हमेशा सब चाहते सब कोई स्वतंत्र रहे, ठीक है। उदारवादियों का सोच क्या था, तो व्यक्तियों की आज़ादी, कानून के समक्ष समक्ष बराबरी। ये लोग चाहते थे कि किसी प्रकार का कानून किसी स्पेशल आदमी के लिए स्पेशल नहीं रहे, कानून सबके लिए उसका बराबर होना चाहिए, ठीक है। राजतंत्र का विरोधी, ये लोग राजतंत्र के विरोधी थे। राजतंत्र नहीं रहेगा, किसी भी राजा का अधिकार नहीं रहेगा, यहाँ पे गणतंत्र स्थापित किया जाए, लोग जो कहेंगे, ठीक है, और लोग जिसको मानेंगे कि ये हमारे राष्ट्र, हमारे राज्य, हमारे देश को चलाने के लिए सही है, तो उसी को प्रधान बना दिया जाएगा। किसी प्रकार के राजा और विरासत में जो राजा का बेटा राजा बनेगा, ये सब कोई नौटंकी नहीं रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद से गणतंत्र का समर्थक, ये लोग हमेशा बताए ही थे कि गणतंत्र के समर्थक थे, ठीक है। पादरी और निरंकुश शासक के अधिकारों की समाप्ति, ये लोग कह रहे थे कि एक काम कीजिए, जितने भी पादरी वर्ग के लोग हैं, ठीक है, इन लोगों का जो भी अधिकार है सब अधिकार को छीन लिया जाए, ठीक है, जो ये कर लेकर के राजा कर लेता है इन लोगों के पास भेज रहा था। बताइए कि पादरी लोगों को टैक्स की क्या ज़रूरत है, ज़्यादा पैसे की क्या ज़रूरत है, घर तो बसाना वहाँ पे है नहीं, ठीक है। तो ये लोग पादरी और यहाँ पे निरंकुश शासक निरंकुश शासक का जो भी अधिकार है उस सबको समाप्त किया जाए, सबको बराबरी का अधिकार दिया जाए, इनका कहना था। उसके बाद से संविधान तथा संसदीय प्रतिनिधि सर, प्रतिनिधि सरकार का पक्षधर, और ये लोग संविधान एक नियम बनाया जाए। संविधान क्या होता है, ठीक है, तो देश को सही से चलाने के लिए कि देश में कौन सी घटना घटेगी तो कौन सा नियम लगना चाहिए। मान लीजिए किसी को एक थप्पड़ मार दी तो एक थप्पड़ मारने की सज़ा क्या है, ये भी संविधान में लिखा गया है। तो कौन सी घटना के बाद से कौन सा सज़ा होना चाहिए, तो संविधान एक तैयार किया जाए, संसदीय प्रतिनिधि सरकार का पक्षधर और संसद एक तैयार किया जाए और उसके पक्षधर थे ये लोग, उसके तरफ से संसद में जो भी फैसला होगा उसको हम लोग मानेंगे और उसमें फैसला भी होना चाहिए, ठीक है। तो जो संसद भवन के जो लोग भी प्रतिनिधि होंगे वो जनता द्वारा ही चुना जाना चाहिए, ये नहीं कि राजा समर्थन कर दिया, ठीक है। एक काम कीजिए आप, जैसे राजा लोग करते क्या थे कि जो मंत्रिमंडल बैठता था तो मंत्री में राजा कितना भी गलती कर दे, घटिया काम कर दे, बस सारे लोग बस राजा की जय राजा की जय, यही सब लोग करते रहते थे। राजा को सिर्फ खुश करते थे और उसके हिसाब से राजा कभी प्रजा के तरफ ध्यान नहीं देती थी। कुछ भी लोग बोले बस राजा का तारीफ वो लोग मंत्री लोग करते थे। तो ये सब बोले कि ये क्या बोलते हैं उदारवादी राष्ट्रवादी लोग जो भी थे, ये लोग बोले कि ऐसा कुछ नहीं रहना चाहिए। उसके बाद से मुक्त व्यापार, यहाँ पे निजी संपत्ति की सुरक्षा, यानी कि बोले कि जिसका जो संपत्ति है उसकी सुरक्षा करना, वो उसी का संपत्ति है, उस पर दूसरा किसी का अधिकार नहीं, किसी भी भूइया भोपाल की ज़रूरत नहीं है, वो अपने संपत्ति का खुद मालिक है, अपने संपत्ति को जिस तरह यूज करना चाहता है, उपयोग करना चाहता है करे, ठीक है। मुक्त व्यापार, यहाँ पे हुआ क्या कि पहले क्या होता था कि राजा लोग या फिर यहाँ मान लीजिए कि व्यापार हो रहा है, ठीक है, तो राजा कहता था कि एक काम करो तुम ये इस चीज़ का व्यापार करो, ठीक है। तो वहाँ मान लीजिए कि जबरन व्यापार कराया जाता था, तो वहाँ पे ये लोग बोले कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, जिसको जिस चीज़ का व्यापार करना है करे, उस पर जो भी थोड़ा सा टैक्स लगता है ये लोग देगा। मुक्त व्यापार होना चाहिए, जहाँ मन करे व्यापार करे, जितना जो मन करे जिस चीज़ का व्यापार करना है करे, वहाँ किसी प्रकार का रोक नहीं होना चाहिए। और लास्ट है नो टैक्स, और यहाँ पे टैक्स नहीं लगेगा। होता क्या था कि आप इस राज्य में हैं, दूसरे राज्य में जा रहे हैं, तो हर राज्य को पार करने के लिए मान लीजिए दो तीन राज्य पार कर गए, ठीक है, तो हर राज्य को पार करने पर टैक्स देना पड़ता था, तो उस टैक्स को मुक्त कर दिया गया। आप जहां मन करे जाइए और फ्री, पूर्ण रूप से आप फ्री हैं और अच्छा से व्यापार कीजिए। मतलब उदारवादियों का सोच काफ़ी अच्छा था और ऐसे ही सोच अगर रहेगा तो आदमी पॉजिटिव रहेगा और लोगों का व्यापार भी चलेगा और समाज सुखद रहेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग क्या जाने, Kulin Warg क्या होता है, इसमें जाने हम लोग कि पादरी लोग क्या होते हैं, औद्योगिक क्रांति के बारे में जाने और उदारवादी राष्ट्रवाद के बारे में। इसके बाद से अब नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं उसी में जो हम लोग पढ़े थे jalverain आखिर होता क्या है, ठीक है। ये jalverain नाम क्यों पड़ा, ठीक है, और ये नाम कहाँ से पड़ा और कब पड़ा, किसने नाम दिया। तो यहाँ लिखा गया है, यहाँ देख सकते हैं आप लोग, प्रसा द्वारा 1834 में एक शुल्क संघ की स्थापना। देखिए प्रसा द्वारा एक शुल्क संघ लगाया गया 1834 में, ठीक है, उसी को हम लोग jalverain कहते हैं, ठीक है। ये शुल्क आखिर शुल्क संघ लगा क्यों, ये शुल्क संघ का स्थापना आखिर क्यों हुआ, ठीक है। तो जैसे कि हम बताएं कि इस देश में मान लीजिए कि इस ये एक बिहार अपना मान लीजिए कि एक राज्य है, हम जा रहे हैं उत्तर प्रदेश जा रहे हैं या फिर गुजरात जा रहे हैं, हमको जाना है तो बहुत सारे राज्य को घूम करके जाना पड़ेगा, तो हर राज्य में टैक्स लगता था। तो उसी टैक्स को मतलब कि कितना टैक्स देना है, ठीक है, कितना ज़्यादा टैक्स तो नहीं हो रहा है, इस सब को, ठीक है, सुचारू रूप से देखने के लिए एक संघ का स्थापना हुआ जिसे हम लोग jalverain कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या कि सबसे पहले तो कोशिश किया गया कि जितने भी टैक्स है उस सब को माफ़ कर दिया जाए, ठीक है, ताकि मुक्त रूप से लोग व्यापार करें। और देखिए मुक्त रूप से कुछ लोग इस वजह से व्यापार करने नहीं जाते हैं क्योंकि जाते जाते इतना टैक्स बढ़ जाता है, ठीक है, कि मान लीजिए जितना का सामान नहीं होगा, ठीक है, उससे ज़्यादा ही उन लोगों को पैसा अगर ले जाने में लग जाए तो जब फ़ायदा नहीं, फ़ायदा के बजाय अगर नुकसान हो तो भाई हम क्यों जाएंगे व्यापार करें। मतलब अपने देहात में बहुत सारा कहावत है कि मतलब जितना का मुर्गी नहीं हो उतना का मसाला हो जाएगा, तो ये बात हमको करना नहीं है। समझिए कि मान लीजिए कि अपने बिहार में आलू दस रुपया किलो है, ठीक है, अगर हम लोग जा रहे हैं गुजरात में लेकर के, ठीक है, और वहाँ आलू हो जा रहा है पंद्रह रुपया किलो, और यहाँ बिहार से जाते जाते सब कई प्रकार का टैक्स लगता जाए और वहाँ पे जाए तो अट्ठारह रुपया किलो, अगर मान लीजिए कि यहाँ दस रुपया किलो और ले जाते ले जाते हमको आठ रुपया किलो पर किराया पड़ जाए, आठ रुपया किलो किराया पड़ जाए, तो ये अट्ठारह रुपया किलो हो जाएगा ना वहाँ जाते जाते, और वहाँ पे मात्र सोलह रुपये किलो बिक ही रहा है, तो हम अट्ठारह रुपया किलो वहाँ तो मेरा खुद ही लागत पड़ गया, लगा हुआ मेरा पैसा अट्ठारह रुपये किलो हो गया, भाड़ा वगैरह लेकर के अट्ठारह रुपये किलो के हिसाब से पड़ रहा है, तो हम वहाँ सोलह रुपये किलो क्यों बेचेंगे, ठीक है। तो कोई वहाँ पे व्यापार कर नहीं जाएगा, और जो भी लोग मोटिवेट होंगे, व्यापारी बनना चाहते हैं, थोड़ा सा पूंजीपति बनना चाहते हैं, थोड़ा सा पैसे वाले बनना चाहते हैं और अपने समाज को उसी पैसे से कुछ हेल्प करना चाहते हैं, वो लोग भी थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाएंगे। यानी कि वो होंगे क्या कि उन लोगों का है कि, कि हम व्यापार क्यों करें क्योंकि इसमें तो नुकसान है, ठीक है। तो इसीलिए इस टैक्स को हटा देगा, मुक्त टैक्स मतलब नो टैक्स, यहाँ टैक्स को फ्री कर दिया गया किस संघ के माध्यम से, तो ये jalverain है, ठीक है, अठारह सौ चौंतीस में प्रसाद द्वारा ये स्थापित किया गया था, ठीक है। देखिए अवरोध शुल्क, जितने भी अवरोध है, जितने भी यहाँ पे विरोध उत्पन्न होने वाला है, हर एक टैक्स मतलब क्या बोलते हैं, हर एक राज्य पर जो भी टैक्स लगने वाला है उस सब को क्या करें, शुल्क को समाप्त कर दिया गया, ठीक है। और वहाँ पे रेलवे को भी बढ़ावा दिया गया कि रेलवे द्वारा भी बिजनेस व्यापार होता है बहुत सारा, तो रेलवे को भी बढ़ावा दिया गया, ठीक है।
और इस बढ़ावे के वजह से राष्ट्रवाद में आर्थिक रूप से मजबूती आई। और जब इस ये टैक्स खत्म हो जाए तो लोग पैसे और रुपए से मजबूत हो जाएंगे। और बताइए जो नीचे वर्ग के लोग हैं वो पैसे और रुपए से मजबूत हो जाएंगे तो फिर राष्ट्रवाद तो और ज़्यादा होगा ना। वो जितने भी अमीर होंगे वो और समझदार। पैसा कहते हैं कि पैसा रहता है तो दिमाग भी अच्छा डेवलप करता है, अगर पैसा नहीं तो सब कोई आपको छोड़ के चला जाएगा, ठीक है, और आपको कोई पूछने वाला भी नहीं होगा। मान लीजिए आपके पास पैसे नहीं हैं तो होता क्या है, आप फैमिली में भी बहुत सारे ताने सुनते रहेंगे कि पैसा नहीं कमा रहा है ये। अगर सब कुछ पैसा से आप लोग परिपूर्ण हैं, ठीक है, तो आप किसी को कुछ बात बोलेंगे तो वो बर्दाश्त करेगा और समझेगा कि ये बात क्या बोले। तो समाज में पैसे वाले लोग अब जो भी बात लोगों को समझाते थे वो एकजुटता वाला बात करते थे। देखो होता क्या है कि हम लोगों के अंदर एकजुटता होना चाहिए। अगर हम लोग अलग अलग रहेंगे ना तो तीसरा आदमी आकर के हम सबको गुलाम कर लेगा। इसीलिए हम लोग को एकजुट होकर के, ठीक है, और राष्ट्रवाद की भावना ऐसे ही उत्पन्न रखना चाहिए ताकि दूसरा कोई आए नहीं, और अपने देश के प्रति हमेशा सकारात्मक यानी सही से सोचना चाहिए कि हम अपने देश को आगे कैसे बढ़ाएं। तो बस jalverain में यही था आज के वीडियो में, बस इतना ही। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, इसी चैप्टर में राष्ट्रवाद, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय जो अगला टॉपिक है उसको लेकर आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।